Ayana lifestyle family की तरफ से हम आपको न्यू ईयर विश करते हैं। We hope आपके लिए न्यू ईयर बहुत हैप्पी एंड प्रॉस्परस रहे। आज का डिज़ाइन दो हज़ार अठारह का फर्स्ट डिज़ाइन है। हम अब तक पचानवे डिज़ाइंस कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने कोई भी डिज़ाइन बाय मिस्टेक मिस कर दिया है तो सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उन पर क्लिक करके सारे डिज़ाइंस को देख सकते हो। आज का डिज़ाइन हम हमारे सब्सक्राइबर के रिक्वेस्ट पे बना रहे हैं। आज का डिज़ाइन छोटे बच्चों का डिज़ाइन है। अगर आप चाहें तो इस डिज़ाइन को किसी बड़े के sweater में भी यूज़ कर सकते हैं। इस डिज़ाइन के सैम्पल का लुक बनने के बाद इस तरह से दिख रहा है। आज का डिज़ाइन हमने आपको तीस फंदों पे डाल के दिखाया है और एक सिलाई में जाके ये डिज़ाइन हमारा ओवर हो जाएगा। अब हम चलते हैं सीधा ट्यूटोरियल पे। पहली सिलाई हम सीधी बुन रहे हैं। शुरू के तीन फंदे हम बुन रहे हैं यहाँ पे, ये हमने एक्स्ट्रा रखे हैं। उसके बाद छह फंदे हम सीधे बुनेंगे। देखिए इस तरह से छह फंदे बुनने के बाद सातवें फंदे पे हम डिज़ाइन डालेंगे। डिज़ाइन डालने के लिए हम ब्लैक कलर की ऊन का यूज़ करेंगे। बबल्स बनाने के लिए देखिए पहले हमने इसे पीछे से बुना, फिर हम इसे आगे से बुनेंगे और फिर हम वापस पीछे से बुनेंगे। यानी एक फंदे के हमने तीन फंदे कर दिए हैं। अब देखिए हम इसको इस तरह से उल्टा करेंगे। उल्टी सिलाई में पहला फंदा हमें बिना बुने उतारना होगा, दूसरा फंदा हम बुनेंगे और तीसरे फंदे को भी हम बुन देंगे। इसके बाद हम सिलाई को सीधा करेंगे और फिर इन तीन फंदों के हम पांच फंदे करेंगे। इसके लिए हम पहले फंदे को आगे से बुनेंगे और फिर हम पीछे से बुनेंगे, फिर बीच वाले फंदे को सिंगल बुनेंगे और तीसरे फंदे को भी पहले फंदे के जैसे बुनेंगे, यानी कि पहले आगे से और फिर पीछे से। इस तरह से हमारे तीन फंदे के पांच फंदे हो गए। अब हम वापस सिलाई को पलटेंगे और सिलाई को पलटने के बाद इन पांचों फंदों को एक साथ उल्टा बुन लेंगे। इसके बाद हम सिलाई को सीधा करेंगे और ये जो पांच फंदे हैं उनमें से इन दो फंदों को हम एक साथ बंद करेंगे। बंद करने के लिए इन दोनों को हम एक साथ बुन देंगे, फिर सिंगल फंदा बुनेंगे और फिर वापस इन दोनों को एक साथ बंद कर देंगे। इसके बाद वापस हम उल्टी सिलाई पे जाएंगे, फिर पहला फंदा हम उतार लेंगे, दूसरा बुनेंगे और तीसरे को भी बुनेंगे, यानी कि उल्टी तरफ से हम प्लेन उल्टा बुनेंगे। अब हम सिलाई को सीधा करेंगे और आप देखेंगे जो तीन फंदे हमारे बचे हैं इन तीनों फंदों को हम एक साथ बुन लेंगे, यानी कि हमारा एक फंदे का एक फंदा रह गया। इसके बाद हम ग्यारह फंदे वाइट कलर की ऊन से प्लेन सीधे बुन लेंगे।
अगर आपको लगता है कि आपको अभी भी Woolen bubbles बनाने में प्रॉब्लम हो रही है या डिफ़िकल्टी हो सकती है तो इसका एक पूरा वीडियो हमने पहले भी अपलोड किया था। अगर आप इसको स्टेप बाय स्टेप वापस सीखना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे देखिए, ऊपर राइट हैंड साइड की तरफ एक लिंक आ रहा है। इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपके पास वो वीडियो आ जाएगा जो हमने पहले बनाया था। वो आप पूरा देख करके इसको और अच्छे से सीख सकते हो। देखिए, इस तरह से ग्यारह फंदे बुनने के बाद बारहवें फंदे पे हमें वापस से बबल्स बनाने हैं। बबल्स जैसे हमने पहले बुने वैसे ही हमें बुनना है। वापस देखिए, पहले फंदे को हमने पीछे से बुना, इसके बाद हम आगे से बुनेंगे, फिर इसे दोबारा पीछे से बुना, यानी कि एक फंदे का हमने तीन फंदा कर दिया। इस तरह से बुनने के बाद हम सिलाई को पलटेंगे, यानी हम उल्टी सिलाई बुन रहे हैं। पहली फंदे को उतार देंगे, फिर दूसरे को बुनेंगे और फिर तीसरे को बुनेंगे। फिर हम सिलाई को पलटेंगे, यानी कि हम सीधी सिलाई बुनेंगे। इस सिलाई में हम तीन फंदे के पांच फंदे करेंगे। इसके लिए हम पहले फंदे को पहले आगे से बुनेंगे और फिर पीछे से बुनेंगे। इसके बाद ये बीच वाला फंदा हम एकदम प्लेन बुनेंगे और फिर तीसरा फंदा वही पहले आगे से बुनेंगे और फिर पीछे से बुनेंगे, जैसे पहला फंदा बुना था। अब हमारी इस सिलाई में तीन के जगह पांच फंदे हो गए। इसके बाद हम सिलाई को पलटेंगे और हम उल्टी सिलाई बुनेंगे। अब हम पहला फंदा बिना बुने उतार लेंगे, फिर दूसरे फंदे को बुनेंगे, तीसरे फंदे को बुनेंगे, चौथे को भी बुनेंगे और पांचवे को भी बुनेंगे। इस तरह से हमने पांच फंदे बुन लिए हैं। अब हम सिलाई को पलट के सीधी सिलाई पे आते हैं। अब ध्यान से देखिए, ये जो पांच फंदे हैं इन्हें हमें घटाना है, इन्हें हमें तीन करना है। इसके लिए हम इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, फिर हम सिंगल फंदा बुनेंगे और फिर इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। इसके बाद हम आते हैं उल्टी सिलाई पे। इसके बाद हम पहला फंदा उतार लेंगे, फिर दूसरा फंदा बुनेंगे और फिर तीसरा फंदा बुनेंगे। इसके बाद हम सिलाई पलटेंगे और हम सीधी सिलाई बुन रहे हैं। अब देखिए, हम इन तीनों फंदों को एक साथ बुन देंगे। इस तरह से आप देखिए हमारा ये वाला बबल भी बन गया और बाकी के सारे फंदे जो भी बच रहे हैं उन्हें हम प्लेन बुनेंगे। इस तरह से पहली सीधी सिलाई कंप्लीट करके हम आते हैं दूसरी उल्टी सिलाई की तरफ। ये सिलाई हमें प्लेन उल्टी बुननी है, जैसा आप अब तक हर वीडियो में देखते आए हो। इसमें आपको कोई भी डिज़ाइन नहीं डालना है, प्लेन वाइट कलर की ऊन से इसे उल्टे बुनते जाना है। एक बात का ध्यान रखिए ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ये जो डिज़ाइन वाला फंदा है, जो हमारा बबल वाला फंदा है, इसे भी हमें प्लेन वाइट कलर की ऊन से उल्टा बुनना है।
इस तरह से दूसरी सिलाई हमें कंप्लीट करनी है। अब हम आते हैं तीसरी सीधी सिलाई की तरफ। तीसरी सिलाई भी आपको प्लेन सीधी बुननी है, इसमें कोई डिज़ाइन नहीं आएगा। अब देखिए आगे आपको इस तरह से आठ सिलाई तक बुननी है। जब आप नाइन सिलाई पे आओगे तो आपको ये बबल्स डालने होंगे, बाकी की सिलाई प्लेन सीधी उल्टी बनते जाएगी। यानी कि नाइन सिलाई आपको फर्स्ट सिलाई के जैसे रिपीट करनी होगी। अब आप देख सकते हो इस डिज़ाइन का लुक बनने के बाद, कंप्लीट होने के बाद इस तरह से दिख रहा है। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और एक और चीज़ लास्ट पे कहना चाहूँगी, आप ट्राई करिए कि आप इस वीडियो के साथ साथ में ही डिज़ाइन बनाने की प्रैक्टिस करें ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। So thank you so much for watching, stay tuned and bye.